गुड इवनिंग फ्रेंड्स, और आप सभी का स्वागत है इस सेशन में। और ये सेशन है Current Affairs 2021 के लिए, जो State Bank of India PO के लिए ये सेशन है जीत Batch। कौन सा Batch है? जीत Batch, तैयारी जीत की। तो फटाफट सभी लोग इसको ज्वाइन कर लीजिए और ये सेशन अब स्टार्ट हो रहा है। फटाफट आपको इसके पहले हम बता दें कि टॉप educators के टॉप बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं 14 अप्रैल 2021 से। 14 अप्रैल 2021 से हमारे जो टॉप educators के Batch हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं। और best platform for bank preparation exam, क्यों इसे बेस्ट कहा जाता है? क्योंकि यहां पर 98% कैंडिडेट्स का फेथ है इस, इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो तैयारी कर रहे हैं बैंक की हमारे, अ, Unacademy प्लेटफॉर्म के साथ, हमारे प्लस प्लेटफॉर्म के साथ। और यहां पर 70 प्लस, 70 प्लस educators आपके लिए लेके आते हैं क्लासेस, और 20,000 प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके लिए अवेलेबल हैं और 40,000 आवर्स का रिकॉर्डेड कंटेंट अवेलेबल है। एवरी मंथ हम आपके लेके आते हैं 30 से ज्यादा नए बैचेस। तो फटाफट हमारे प्लस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लीजिए। This is the best platform for bank preparation examination. Top team S IBPS exam with team ABP, ये Batch आ चुका है 12 अप्रैल 2021 से। तो टीम एबीपी का Batch आ चुका है 12 अप्रैल 2021 से। इसको फटाफट सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आपको फुली सिलेबस कवर किया जाएगा गवर्नमेंट एग्जाम का, और यहां पर जो क्लास है वो हिंदी में कंडक्ट की जाएंगी और आपको मटेरियल यानी नोट्स इंग्लिश में प्रोवाइड किए जाएंगे। पीडीएफ स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाएगा, वीकली क्विज और मॉक टेस्ट आपके लिए अवेलेबल होंगे और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन, यानी वो हर एक चीज आपके लिए अवेलेबल होगी जो आपके प्रिपरेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। वो हर एक चीज आपके लिए अवेलेबल होगी जो आपकी प्रिपरेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। नाउ नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपके लिए मेगा Subscription ऑफर आया है for bank and SSC examination. SSC और बैंक के जो एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए मेगा Subscription ऑफर है। आप अपने दोस्तों को, आप स्वयं सभी लोग इस Subscription का फायदा उठाइए। और अगर आप एक साल का Subscription लेते हैं तो आपको 2 मंथ एक्स्ट्रा, अ, वैलिडिटी फ्री मिलेगी, और अगर आप 2 ईयर का Subscription लेते हैं तो आपको 4 मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी प्रोवाइड होगी। ठीक है, so Radha RD, good evening, good evening बेटा। और आप इसका फायदा उठाने के लिए यूज कर सकते हैं मेरा कोड, और मेरा कोड है ARS50। मेरा कोड क्या है? ARS50। India's biggest free scholarship test bank के लिए हर हफ्ते संडे को 10 ए एम मॉर्निंग में ऑर्गेनाइज करता है Unacademy अपने बच्चों के लिए, जहां पर उनके लिए स्कॉलरशिप पूल भी रखा है जो 1 करोड़ रुपए का स्कॉलरशिप पूल है। एवरी संडे 10 ए एम ये उपलब्ध होता है आपके लिए, तो फटाफट इसके लिए एनरोल कर लीजिए आप सभी लोग। सबसे बेस्ट Subscription 12 मंथ और 24 मंथ्स का होता है, जो हम लीस्ट कॉस्ट में आपको प्रोवाइड करते हैं मैक्सिमम प्रिपरेशन करने की सुविधा। इस सुविधा का आप और अतिरिक्त फायदा उठा सकते हैं। आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं। मेरा कोड है ARS50। मेरा कोड क्या है? ARS50। आप इस कोड का यूज करिए और ज्यादा से ज्यादा इसका फायदा उठाइए। ठीक है, नाउ।
टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है और all set let's crack it. तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन हमारा बूस्टर करंट अफेयर सेशन है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Fitch rating has projected India's GDP growth in financial year 21। Fitch rating agency है, देखिए वर्ल्ड की तीन बड़ी रेटिंग एजेंसी है, वर्ल्ड की तीन बड़ी रेटिंग एजेंसी है। सबसे पहले आती है स्टैंडर्ड एंड पुअर, कौन आती है? S and P. नंबर दो पर आती है मूडीज, कौन आती है? मूडीज आती है। और नंबर तीन पर आती है फिच, ठीक है, कौन सी? फिच। तो फिच के अनुसार भारत की जीडीपी ग्रोथ फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए कितनी आंकी गई है? फटाफट बताइए कितनी आंकी गई है। फाइनेंशियल ईयर 2021 का मतलब क्या है बेटा? इसका मतलब होता है 2020 और 21, ठीक है, 2020 और 21। तो आपको बताना है कि भारत की जीडीपी ग्रोथ कितने परसेंट आंकी गई है। फटाफट बताइए भाई सभी लोग कितने परसेंट जीडीपी ग्रोथ है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है माइनस नाइन पॉइंट फोर परसेंट। कितना है? Minus nine point four percent GDP growth estimate की है, minus nine point four percent GDP growth estimate की है। किसने एस्टीमेट की है? फिच ने। किसने एस्टीमेट की है? फिच ने एस्टीमेट की है, ठीक है। तो फिच के अनुसार जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितनी है? माइनस नाइन पॉइंट फोर। कितनी है? माइनस नाइन पॉइंट फोर परसेंट, ठीक है। नाउ आगे अगर हम बात करें तो एक्सप्लेनेशन को भी देख लिया जाए, एक्सप्लेनेशन भी एक बार देख लिया जाए तो 9.5 दिया था राधा जी ने, यहां पर माइनस नाइन पॉइंट फोर है बेटा, ठीक है। So the Fitch rating expect the gross domestic product यानी GDP growth of India to contract by 9.4%, यानी 9.4% माइनस में रहेगी फाइनेंशियल ईयर 2021, ठीक है। तो फाइनेंशियल ईयर 21 का मतलब क्या होता है? फाइनेंशियल ईयर 21 का मतलब होता है अप्रैल 2020 से मार्च 2021 तक। Fitch further projected GDP to expand by 11%, positive में रहेगी अगले फाइनेंशियल ईयर यानी दो हज़ार, 2021 और 22 में भारत की जीडीपी ग्रोथ 11% पॉजिटिव में रहेगी, ये फिच ने कहा है, ठीक है। तो फिच के अकॉर्डिंग जो जीडीपी ग्रोथ है वो मैंने आपको बता दी है। Next question, who has been appointed as a new CEO of Intel? Intel का नाम सभी ने सुना होगा, इंटेल, इंटेल के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? फटाफट बताइए, इंटेल के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? Who has been appointed as a new CEO chief executive officer of Intel? फटाफट बताइए, इंटेल के नए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बनाए गए हैं? The right answer is D. कौन बनाए गए हैं? पैट गेलसिंगर बनाए गए हैं, ठीक है, पैट जेलसिंगर बनाए गए हैं नए CEO. Intel has appointed Pat Gelsinger as a new chief executive officer effective from 15th February 2021. Gelsinger will also join the Intel board of directors upon assuming the role. He will succeed Bob Swan, will be remain CEO until 15 February. ठीक है, तो 15 फरवरी तक जो इंटेल के सीईओ थे उनका नाम क्या था बेटा? बॉब स्वान। क्या नाम था? बॉब स्वान उनका नाम था। और इनको अभी हाल ही में रिप्लेस किसने कर दिया है? इनको कर दिया है पैट जेल सिंगर ने। किसने कर दिया? जेल सिंगर साहब ने कर दिया है। और इन्हें अभी इंटेल के बोर्ड में भी स्टैब्लिश किया जाएगा। किसमें? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में भी स्टैब्लिश किया जाएगा। तो सही आंसर है D is the right answer. ठीक है, now next question, Indian army day is celebrated every year on which day? तो इंडियन आर्मी डे प्रत्येक वर्ष किस तारीख को सेलिब्रेट किया जाता है? इस बार इंडियन आर्मी डे का सेवेंटी थर्ड आर्मी डे सेलिब्रेट किया गया है। आपको तारीख बतानी है किस तारीख को इंडियन आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है एवरी ईयर। फटाफट आंसर दीजिए। Indian army day is celebrated every year on fifteenth of January. कब सेलिब्रेट किया जाता है? पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। कुंदन सिंह आ गए हैं, सर इस साल कोई वैकेंसी आएगी या नहीं? बिल्कुल वैकेंसी आएगी। आईबीपीएस ने अपना कैलेंडर पहले से ही जारी कर दिया है। कुंदन सर, आईबीपीएस ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया, वैकेंसीज आएंगी। और बता दें लास्ट संडे को भी एक एग्जाम हुआ है। मेरे घर के आसपास एक स्कूल है, लॉकडाउन था संडे को, लेकिन उसके बाद भी एग्जाम हुआ है। तो लास्ट ईयर भी एग्जाम हुए थे, इस साल भी एग्जाम होंगे। सो अपने आप को मोटिवेटेड रखिए। कहीं पर भी देखिए एग्जाम तो आएंगे, हमें तैयार रहना है कि हम क्वालिफाई कर पाएंगे या नहीं। तो हमें क्वालिफाई करने के लिए तैयार होना है, क्वालिफाई करने के लिए तैयार होना है। ये नहीं सोचना है कि एग्जाम होंगे या नहीं होंगे। एग्जाम होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे, एग्जाम होना ही है। ठीक है, सो आप परेशान मत होइए, तब तक कोरोना की लहर भी डाउन हो जाएगी। जब तक आपके एग्जाम स्टार्ट होंगे तब तक कोरोना की लहर भी डाउन हो जाएगी। आपको बता दें कि कोई भी चीज जितनी तेजी से ऊपर जाता है उतनी तेजी से नीचे भी आता है। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज को। कोई भी चीज आएंगी, हमें सबको जॉब भी मिलेगा। यस, बिल्कुल सही है। Murnul Gaikwad, good evening, good evening Murnal ji, good evening, सभी को स्वागत है। तो पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है Indian army day. On fifteenth January India celebrate its seventy third army day. पंद्रह जनवरी को भारत ने तिहत्तरवां आर्मी दिवस सेलिब्रेट किया है। All army command headquarter celebrate army day to commemorate the country soldier. ठीक है, देश के सिपाहियों के लिए समर्पित होता है। On this day nineteen forty nine the Indian army got its first Indian chief in lieutenant general K M Cariappa. तो पहली बार उन्नीस सौ उनचास में भारतीय आर्मी के लिए जो, जो चीफ नियुक्त किए गए थे के एम करियप्पा साहब, उनकी याद में इस, इस दिन को मनाया जाता है आर्मी डे को पंद्रह जनवरी को। कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या लिखा है? Indian arm force celebrated fifth veteran day on fourteen January. ठीक है, name the first commander in chief of Indian arm force who retired on this day. चौदह जनवरी को कौन से अधिकारी रिटायर हुए थे जिनके नाम पर यह मनाया जाता है? ठीक है, तो फटाफट बताना है उनका नाम, फटाफट आंसर दीजिए, आंसर दीजिए भाई, सभी लोग आंसर दीजिए। आंसर आपका बहुत बहुमूल्य है, इंपॉर्टेंट है, आपके आंसर के बिना चीजें आगे नहीं बढ़ पाएंगी, तो फटाफट आंसर दीजिए।
स्किप, कुंदन सिंह ने स्किप कर दिया, ठीक है, गुड, स्किप कर दिया, लेकिन इसका आंसर भी के एम करियप्पा ही है, इसका आंसर भी के एम करियप्पा है, यानी A is the right answer, ठीक है। Fifth Indian armed force veteran day was celebrated on 14 January as recognition of the service rendered by the first commander in chief of Indian Armed Forces Field Marshal K M Cariappa, who was retired on 14 जनवरी 1953। 14 जनवरी 1953 को इनका रिटायरमेंट हुआ था और इसीलिए बनाया जाता है Indian armed force veterans day, ठीक है बेटा, Indian armed force veteran day 14 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, 14 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। तो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Next question, Which ministry has launched Saksham awareness campaign recently to spread awareness about green energy? किस मंत्रालय के द्वारा ग्रीन एनर्जी को, किस मंत्रालय के द्वारा ग्रीन एनर्जी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए सक्षम अवेयरनेस कैंपेन शुरू किया गया है? फटाफट आंसर दीजिए, किस मंत्रालय के द्वारा ग्रीन एनर्जी की अवेयरनेस को फैलाने के लिए सक्षम अवेयरनेस कैंपेन हाल ही में शुरू किया गया है? फटाफट आंसर दीजिए, देखते हैं कौन आंसर देता है। Ministry of new and renewable energy, ministry of petroleum and natural gas, ministry of micro small and medium enterprises, ministry of labour and employment, ministry of tribal affairs. तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा ये आपको बताना। कुंदन सिंह ने सी आंसर दिया है, एमएसएमईज, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमईज दिया है आंसर। और सभी लोग आंसर दीजिए भाई, वेट किस चीज का कर रहे हैं आप सभी लोग, प्लीज फटाफट आंसर प्रोवाइड करिए। एमएसएमई, यस कुंदन सर मैं समझ गया आपने जो आंसर दिया है। इसका जो सही आंसर है वो B, ministry of petroleum and natural gas. Ministry of petroleum and natural gas ने अभी हाल ही में सक्षम कैंपेन की शुरुआत की है। कौन से कैंपेन की? सक्षम कैंपेन की शुरुआत की है। देखिए, ministry of petroleum and natural gas recently launch Saksham awareness campaign. तो अभी हाल ही में पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा सक्षम अवेयरनेस कैंपेन की शुरुआत की गई है, ठीक है। The campaign was launch to spread awareness about green energy. इस कैंपेन का मुख्य उद्देश्य है ग्रीन एनर्जी के बारे में अवेयरनेस को फैलाना। The campaign will spread awareness about green energy. It is a 1 month long people centric fuel conver क्या लिखा, कंजर्वेशन कैंपेन, ठीक है, फ्यूल कंजर्वेशन कैंपेन है और इस कैंपेन को शुरुआत की है पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के द्वारा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, how many district the third phase of Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana has been launch. कितने शहर में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को लॉन्च किया गया है थर्ड फेज में? फटाफट बताइए, थर्ड फेज में कितने, थर्ड फेज में कितने डिस्ट्रिक्ट में प्रधानमंत्री पीएमकेवीवाई योजना को लॉन्च किया गया है? फटाफट आंसर दीजिए भाई, सभी को आंसर देना है, फटाफट आंसर दीजिए।
फटाफट आंसर दीजिए, 432, 550, 600, 711 या 785 जिलों में। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, 600 जिलों में अभी हाल ही में 600 डिस्ट्रिक्ट्स में, डिस्ट्रिक्ट्स में 600 डिस्ट्रिक्ट्स में इसको लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0, 3.0, ठीक है। सो क्या लिखा है, the third phase of Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana was launch on 15 January 2021 in 600 district across the country. देश के 600 जिलों में इसको लॉन्च किया गया है। Spearheaded by the Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, this phase will focus on new age and COVID related skills. ठीक है, कोविड रिलेटेड स्किल को फोकस किया गया है। Skill development minister doctor Dharmendra, doctor Mahendra Nath Pandey, कौन है? महेंद्र नाथ पांडे। धर्मेंद्र प्रधान तो पेट्रोलियम मिनिस्टर है। क्या लिखा? Mahendra Nath Pandey interacted with the various student of the skill development centre. बिल्कुल सही है, जो महेंद्र नाथ पांडे हैं वो अलग-अलग स्किल सेंटर के बच्चों से मिलते हैं, ऐसा मैंने भी देखा है और लाइव टेलीकास्ट में उनके साथ मैंने कन्वर्सेशन भी किया है। सो वो थोड़ा सा बहुत, अ, कहते हैं ना कि सेंसिटिव है स्किल के regarding. So skill minister doctor Mahendra Nath Pandey ने 600 जिलों में 15 जनवरी 2021 को क्या लॉन्च किया है? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0 लॉन्च किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। Which city Prarambh startup India international summit has been inaugurated by Piyush Goyal? किस शहर में अभी हाल ही में प्रारंभ, प्रारंभ योजना जो प्रारंभ है स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट का उद्घाटन पीयूष गोयल साहब ने किया है? आपको उस शहर का नाम बताना है। देहरादून, गुवाहाटी, भुवनेश्वर, लखनऊ या न्यू दिल्ली। फटाफट बताइए इसका आंसर। सभी को यह आंसर देना है और यहां पर कुंदन सिंह ने भुवनेश्वर आंसर दिया है। ठीक है, Prarambh startup India international summit बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, ये पेपर में परीक्षा उपयोगी, परीक्षा उपयोगी प्रश्न है, परीक्षा उपयोगी प्रश्न है, ये परीक्षा उपयोगी प्रश्न है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम में आने। नहीं, Current Affairs टफ नहीं है मेरे भाई कुंदन, टफ नहीं है। इसका सही आंसर है न्यू दिल्ली। क्या है सही answer? New Delhi is the right answer. Kundan sir, इसका सही आंसर न्यू दिल्ली है। तो आपको बता दें, union minister of commerce and industry, consumer affairs and food and public distribution Piyush Goyal has inaugurated the two day Prarambh startup India international summit in New Delhi on 15 January 2021। 15 जनवरी 2021 को नई दिल्ली में इंटरनेशनल समिट, कौन सी? प्रारंभ, जो स्टार्टअप इंडिया के लिए बनाई गई है, उसका उद्घाटन किया गया। Summit has been organised by the department of promotion of industry and internal trade, जिसे डीपीआईआईटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? डीपीआईआईटी कहा जाता है, under the ministry of commerce and industry. Ministry of commerce and industry के तत्वाधान में डीपीआईआईटी ने इस, इस समिट को ऑर्गेनाइज किया न्यू दिल्ली में 15 जनवरी 2021 को, और ये दो दिन की समिट थी। कब ऑर्गेनाइज की गई? 15 जनवरी 2021 को। समिट का नाम था प्रारंभ। स्टार्ट कहां किया गया? न्यू दिल्ली में। कहां पे किया गया? न्यू दिल्ली में इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। कहां पे ऑर्गेनाइज किया गया? न्यू दिल्ली में, ठीक है। नाउ नेक्स्ट खबर आपके लिए आ गई है, Which year India has planned to achieve the target of 20% ethanol blending with gasoline? किस साल तक Bharat ethanol blending with gasoline 20% target को अचीव करने का टारगेट रखा है? फटाफट आंसर देना है, किस साल तक ये टारगेट अचीव कर लेगा भारत सरकार? भारत सरकार ने इस टारगेट को अचीव करने के लिए कौन सा ईयर रखा है? फटाफट आंसर दीजिए भाई, कौन से ईयर तक ये अचीव कर लेगा? फटाफट सभी को आंसर देना है। बिल्कुल सही कुंदन सिंह, 2025 is the right answer. Well done, well done बेटा। देखो गलत होता है तो गलत होने के बाद सही भी होता है। कुंदन सिंह ने सही आंसर दे दिया 2025। India plan to achieve 20% ethanol blending with gasoline by 2025, ठीक है, 5 year ahead of its previous target to help reduce its dependency on cost costly oil imports, ठीक है। इसके लिए जो ऑयल इंपोर्ट किया जाता है जो महंगा होता है उसके ऊपर डिपेंडेंसी हमें कम करनी है। The government said on January 14, 2021, in, the, in 2020, the government had set a target to achieve 10% ethanol blending by 2022, then remaining 10% ethanol mixed with 90% of gasoline and 20% by 3030, ठीक है, 2030, ठीक है। तो यहां पर 2025 तक का टारगेट लिया है भारत ने, ठीक है। Now next question, which with which country India has recently signed an MOU to enhance cooperation in ICT including 5G technology? ICT 5G technology के लिए भारत ने किस देश के साथ सहयोग की बात की है? फटाफट बताइए किसके साथ एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग किस देश के साथ साइन किया है, ये आपको बताना है। फटाफट आंसर दीजिए भाई। जापान, बिल्कुल सही है, 5G के लिए जापान के साथ ये टाई अप किया गया, बिल्कुल सही आंसर है, Japan is the right answer. India Japan sign MOU enhance cooperation in ICT including 5G technology, ठीक है, कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी में 5G के साथ ये टाई अप किया गया जापान के साथ। India and Japan on 15 January sign a memorandum of understanding to enhance cooperation in the field of information and communication technology ICT including 5G standardization, ठीक है। तो ये समझौता किया गया है जापान के साथ। अगली खबर आपके लिए ये रही, जापान के साथ, बिल्कुल सही है Radha RD and Kundan sir, बिल्कुल सही आंसर आप दे रहे हैं। The United Nations had recently released a report, International Migrant 2020 highlights.
According to the report which country diaspora the the largest in the world. फटाफट बताना है आपको कौन सा देश लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड है। फटाफट आपको आंसर देना है क्या इसका आंसर होगा, ठीक है। इंटरनेशनल माइग्रेंट 2020, एक सेकेंड, एक सेकेंड रुक जाइए सभी लोग प्लीज। चलिए स्टार्ट करते हैं, फटाफट फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो अगली खबर, अगली खबर क्या कह रही है, फटाफट आते हैं अपनी खबर के ऊपर। चलिए अगली खबर क्या कह रही है कि इस क्वेश्चन का आंसर सभी को देना है, सबसे ज्यादा तो इंडिया ही है शायद, ठीक है। ये कुंदन सिंह ने आंसर दिया है, सबसे ज्यादा इंडिया है, बिल्कुल सही है। इस क्वेश्चन का आंसर इंडिया ही है। क्या है बेटा? India is the right answer, बिल्कुल सही है, India is the right answer, ठीक है। Now the United Nations recently released the report International Migrant 2020 Highlights. According to the report, the Indian diaspora is the largest in the world. ठीक है, सबसे ज्यादा माइग्रेंट जो है वो भारत का ही है, ठीक है। So D is the right answer, बिल्कुल सही आंसर है। The other countries which large diaspora are Mexico, China, Russia and Syria, ठीक है। According to the report, India diaspora is the distributed across the number of major countries such as UAE, Saudi Arabia and US, ठीक है। सबसे ज्यादा प्रवासी वहीं पाए जाते हैं। अगली खबर आपके लिए ये रहा, Bharatiya Bank has partnered with Aditya Birla Wellness Private Limited to launch a wellness theme credit card. फटाफट आंसर दीजिए। Which bank has partnered with Aditya Birla Wellness Private Limited to launch a wellness, wellness theme credit card? Wellness theme credit card Aditya Birla के साथ किसने लॉन्च किया है? ठीक है, तो इसका आंसर आप सभी को देना है। आईडीएफसी सही आंसर होगा, आरबीएल सही होगा, यस बैंक होगा, कोटक महिंद्रा बैंक होगा या आईसीआईसीआई बैंक होगा। फटाफट आंसर दीजिए।
ठीक, तो इसका सही आंसर है यस बैंक। क्या है सही answer? Yes Bank is the right answer. Yes Bank is the right answer. देखिए, Yes Bank has announced its partnership with Aditya Birla Wellness Private Limited. Aditya Yes Bank ने भी हाल ही में ये अनाउंस किया है कि Aditya Birla wellness private limited के साथ इन्होंने पार्टनरशिप को लॉन्च किया है और उसका नाम है Yes Bank, Yes Bank Wellness and Yes Bank Wellness Plus credit card. दो प्रकार के क्रेडिट कार्ड लॉन्च किए गए हैं। कुंदन सिंह बिल्कुल सही आंसर है, Yes Bank and Yes Bank Plus, ठीक है, वेलनेस और wellness plus credit card launch किया है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? Holistic health, self care and wellness of consumers, ठीक है, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। This is innovative step to encourage and promote self care, mental and physical wellbeing, ठीक है। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? सेल्फ केयर को प्रमोट करना। उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, वो क्या थे? उस्तान, उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान, उस्ताद गुलाम मुस्तफा खान, Ustad Ghulam Mustafa Khan has passed away recently. He was an, वो क्या थे? फटाफट आपको बताना है। म्यूजिशियन है, पोएट है, कथक डांसर है, क्लासिक सिंगर है या थिएटर एक्टर हैं। तो गुलाम मुस्तफा खान जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये क्लासिक सिंगर इन्होंने बताया है कुंदन सर। इसका सही आंसर है म्यूजिशियन। वो क्या थे? क्लासिक म्यूजिशियन थे, सिंगर नहीं थे, क्लासिक म्यूजिशियन थे। क्या थे? आप बिल्कुल सही हो, बट थोड़ा सा डिफरेंस है सिंगर और म्यूजिशियन में। Legendary Indian classical musician and Padma Vibhushan awardee Ustad Ghulam Mustafa Khan, जिनका हाल ही में निधन हो गया 17 जनवरी को afternoon at his residence in Mumbai. Mumbai में इनकी डेथ हुई है। ये 89 ईयर ओल्ड थे। He was awarded with the Padma Shri in 1991। बहुत पहले ही इन्हें पद्मश्री दे दिया गया था। पद्म भूषण 2006 में दिया गया और पद्म विभूषण 2008 में 18 में दिया गया। तो जो सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसे पद्म विभूषण कहा जाता है, 2018 में इनको नवाजा गया है। 2018 में उससे इन्हें नवाजा गया है। In 2003 he was awarded with Sangeet Natak Akademi Award. 2003 में इन्हें संगीत नाटक अकादमी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। तो गुलाम मुस्तफा खान जिनका हाल ही में निधन हुआ, वो क्या थे बेटा? एक क्लासिकल म्यूजिशियन थे। क्या थे बेटा? क्लासिकल म्यूजिशियन थे। आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। नेक्स्ट खबर ये रही, where will be India's first labour movement museum setup? Bharat का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम कहां सेटअप किया गया है? फटाफट बताना है। भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम कहां पर सेटअप किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, फटाफट।
Where will be India's first labour movement museum was set up? तो इसका सही आंसर है बेटा अलापाजू केरला, अलापाजू केरला, अलापुजा, अलापुजा केरला में इसको स्टैब्लिश किया गया है और इसे बोट का शहर भी कहा जाता है। सही आंसर ए है बेटा, सही आंसर क्या है? ए है। The right answer is A. इसको कहां पे सेट किया गया है? केरला में, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं। The country's first labour movement museum showcasing the history of the world labour movement will be launched in Alappuzha, Alappuzha, Kerala. The museum will feature a huge repository of documents and exhibits that shape the labor movement across the continent, State Tourism Department said in January 2020. ठीक है बेटा, तो कोई बात नहीं। फायर पार्क वेस्ट बंगाल में है, बिल्कुल सही है। और आपको बता दें जो, अ, लेबर म्यूजियम, जो लेबर मूवमेंट म्यूजियम है, ये अलापुजा केरला में स्टैब्लिश किया गया। कहां पे? अलापुजा केरला में, अलापुजा केरला में इसको स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट खबर, PM Modi has flagged eight train to boost connectivity to the Statue of Unity. Where is Statue of Unity is located? अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेंगी। आपको बताना है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी कहां पर लोकेटेड है। ई आंसर दे दिया कुंदन सिंह ने, बिल्कुल सही आंसर दिया। The right answer Kevadia Gujarat, Kevadia Gujarat is the right answer. Kevadia Gujarat. Prime Minister Narendra Modi on January 17, 2021 flagged off 8 train connecting different part of the country to the Kevadia in Gujarat via video conferencing. ठीक है बेटा, तो केवड़िया गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल की स्मृति में बनाई गई स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है केवड़िया गुजरात में। तो इसका सही आंसर है ई। सभी लोग शेयर और लाइक ठोकते रहिएगा प्लीज, शेयर और लाइक ठोकते रहिएगा। सही आंसर है कुंदन सिंह और राधा आरडी का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Name the recipient of India first COVID 19 vaccine. Bharat में पहली कोविड 19 वैक्सीन किसे लगाई गई? आपको उसका नाम बताना है। भारत में पहली कोविड 19 वैक्सीन किसे लगाई गई है? फटाफट नाम बताना है, सभी को नाम बताना है कि भारत में पहली कोविड 19 वैक्सीन किसको लगाई गई है। भारत में पहली कोविड 19 वैक्सीन किसको लगाई गई है? फटाफट आंसर दीजिए भाई। मनीष कुमार, बिल्कुल सही है। D is the right answer Kundan sir, बिल्कुल सही है। D is the right answer. The right answer is Manish Kumar. Manish Kumar a sanitation worker in Delhi. तो ये सैनिटेशन वर्कर है मनीष कुमार, जिनको, अ, जो पहले पर्सन बने हैं कोविड 19 वैक्सीन को लगाने वाले। ठीक है, तो पहली बार कोविड 19 वैक्सीन मनीष कुमार को लगाई गई है। PM Modi flag off the national wide vaccination drive on 16 January 2021। Manish Kumar was given the injection at AIIMS in Delhi while Union Health Minister Doctor Harshvardhan was also presented. और उस समय डॉक्टर हर्षवर्धन भी मौजूद थे। तो मनीष कुमार वो लकी पर्सन है जिनको पहली कोविड 19 वैक्सीन लगाई गई है। ठीक है, Which ministry has won the Skoch Challenger award under transparency in governance during the 70th Skoch summit? सत्तरवीं स्कॉच समिट के तहत Skoch challenger award transparency in governance के लिए किस मिनिस्ट्री को प्रोवाइड किया गया है? फटाफट आंसर देना है, किस मिनिस्ट्री को यह अवार्ड दिया गया है। फटाफट सभी लोग आंसर दीजिए, फटाफट सभी लोग आंसर दीजिए, सभी लोग इसका आंसर दीजिए। सही आंसर है A, ministry of Panchayati Raj is the right answer. Ministry of Panchayati Raj, ministry of Panchayati Raj. Roshni ma'am आपका आंसर ए होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था? ए। सुनील कुमार कौन है? सुनील कुमार है सेक्रेटरी। सेक्रेटरी है किस मंत्रालय के? मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के। और इन्हें 16 जनवरी 2021 को इन्होंने रिसीव किया है Skoch challenger award conferred on the ministry of Panchayati Raj under transparency in governance. तो ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए सही जो अवार्ड दिया गया वो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज को दिया गया है। It was given to the ministry of their IT lead initiative, यानी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनिशिएटिव के लिए इस मंत्रालय को ये अवार्ड हाल ही में दिया गया है। ठीक है, आगे अगली खबर, which country has won the president's presidency of the United Nation Human Right Council for 2021? तो आपको बताना है इनमें से किस देश को प्रेसिडेंस, प्रेसिडेंसी दी गई है United Nations Human Right Council की 2021 के लिए। फटाफट आंसर दीजिए, सभी को आंसर देना है भाई, सभी को आंसर देना है, राइट आंसर प्रोवाइड करना है, सभी को राइट आंसर प्रोवाइड करना है। फटाफट आंसर दीजिए, किस, किस देश को अभी हाल ही में United Nations Human Right Council UNHCR 2021 की प्रेसिडेंसी दी गई है? तो सही आंसर है फिजी। किसको दी गई है? फिजी को दी गई है। किसको दी गई है? Fiji. United Nations Human Right Council on Friday elected Fiji ambassador as its 21 president in an un percent क्या लिखा है unprecedented secret ballot after the diplomatic stand off block the usual census decision. ठीक है, तो यहां पर फिजी को इसकी क्या दे दी गई है? अध्यक्षता दे दी गई है। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की तरफ। Who has been appointed as a new chairman of the Telecom Equipment and Service Export Promotion Council? फटाफट बताइए, who has been appointed as a new chairman Telecom Equipment and Service Export Promotion Council? तो Telecom Equipment Service Export Promotion Council के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? फटाफट आंसर देना है क्वेश्चन नंबर 18। सबसे पहले क्रिस गोपाल कृष्णा का नाम लिखा है, संदीप अग्रवाल का नाम है, पी के मोहंती का नाम है, सुशांता कर का नाम है और ए के सिंह का नाम है। तो इसमें से सही नाम आपको चुनना है। टीईपीसी के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? The right answer is Sandeep Agarwal. सही आंसर क्या है? संदीप अग्रवाल। संदीप अग्रवाल को बनाया गया है टीसी टीईपीसी के नए अध्यक्ष, ठीक है। The Telecom Equipment and Service Export Promotion Council has appointed Sandeep Agrawal as a new chairman. Sandeep Agrawal as a new chairman. Agrawal, the managing director and promoter of Delhi-based Paramount Communication, will take over the Shyamal Ghosh, ex telecom secretary. ठीक है, तो इन्होंने ये पोस्ट किससे ली है? श्यामल घोष से ली है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन, ये बूस्टर करंट अफेयर्स है, यहाँ पे फटाफट सभी आंसर देते जाइए। यहाँ पे इससे घबराने की जरूरत नहीं है कि क्या सही है क्या गलत है, फटाफट आप सभी को आंसर देना है। क्या देना है? आंसर देना है। WhatsApp has delay its new privacy policy by three month. Who is the present CEO of WhatsApp? WhatsApp ने अभी हाल ही में अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को तीन महीने के लिए आगे बढ़ा दिया है। आपको बताना है कि व्हाट्सएप के सीईओ कौन है। फटाफट बताइए सीईओ कौन है व्हाट्सएप के। क्या बात है, राधा आरडी ने आंसर डी दे दिया, बिल्कुल सही है। विल कैटकार्ट, विल कैटकार्ट इसके क्या है बेटा? बिल्कुल सही है, विल कैटकार्ट इसके सीईओ हैं। WhatsApp announce delaying by three month till May 15 the implementation of a new policy that has faced massive backlash with tens of million of its user moving from the platform to revival like Signal and Telegram. तो इनके बहुत सारे यूजर, लगभग 10 मिलियन यूजर चले गए थे सिग्नल पे या टेलीग्राम पे, और इसीलिए इन्होंने अपनी पॉलिसी को तीन महीने आगे बढ़ा दिया था। Policy change was originally scheduled to come in effect from 8 February. पहले ये 8 फरवरी को इफेक्ट में आ रही थी। सीईओ बिल कैटकार्ट फाउंड, ठीक है, तो इसके सीईओ कौन है बेटा? बिल, बिल कैटकार्ट है। और व्हाट्सएप 2009 में फाउंड किया गया था। हेडक्वार्टर कहां पे बेटा? Menlo Park, California, United States में, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आ गया है। एक किताब का नाम है the Commonwealth of Cricket. The Commonwealth of Cricket किताब के लेखक कौन है? कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट किताब के लेखक कौन है? फटाफट आंसर दीजिए। Commonwealth cricket, Commonwealth of cricket के लेखक कौन है? फटाफट आंसर बताना है। किताब रिलीज हुई थी और इसके जो सही आंसर है वो है रामचंद्र गुहा। रामचंद्र गुहा साहब की ये किताब है द कॉमनवेल्थ ऑफ क्रिकेट, ठीक है। Ramachandra Guha latest book the Commonwealth of Cricket would be launch virtually in the Tata Literature Live Mumbai Lit Fest this month, यानी जनवरी में इस किताब को लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है। तो सही आंसर सी है रामचंद्र गुहा साहब। कौन है? रामचंद्र गुहा।
कमल मोरारका जिनका भी हाल ही में निधन हो गया वो क्या थे? कमल मुरारका जिनका भी हाल ही में निधन हुआ वो क्या थे? कमल मुरारका जिनका भी हाल ही में निधन हो गया वो क्या थे? यूनियन मिनिस्टर थे, बिजनेसमैन थे, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ बीसीसीआई थे, राज्यसभा मेंबर थे या ऑल ऑफ दीज थे? क्या वो इन सभी पदों पर रह चुके हैं? कमल मुरारका जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है वो क्या थे? फटाफट बताइए। ट्वेंटी का सी आंसर दिया वाइस प्रेसिडेंट। देखो बेटा इसका आंसर ए भी सही है, इसका आंसर बी भी सही है, इसका सी भी सही है, डी भी सही है। इसका सही आंसर है ऑल ऑफ दिस। ये सभी पदों पर रह चुके हैं कमल मुरारका साहब। कमल मुरारका साहब जिनका हाल ही में निधन हुआ सभी पदों पर रह चुके हैं। Former union minister and noted businessman Kamal Murarka died a brief illness. He was he was 74। Murarka was union minister in the क्या लिखा चंद्रशेखर गवर्नमेंट इन 1990-91। तो ये क्या थे? राज्यसभा के मेंबर भी थे और ये क्या थे? यूनियन मिनिस्टर भी थे और राजस्थान फ्रॉम जनता दल। ठीक है बेटा, तो ये सभी पदों पर रह चुके हैं। वो क्या बात है, लाइफ हो तो ऐसी, यस लाइफ हो तो ऐसी हो, योग्यता के आधार पर। और इन्हें बीसीसीआई का वाइस प्रेसिडेंट भी राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन की तरफ से बनाया गया था। Where was been the inaugural edition of Khelo India Jhankar winter sports youth festival 2021 organise? यहां इन इन सभी शहरों में से किस शहर में Khelo India Jhankar winter sport youth festival 2021 organise किया गया है? फटाफट बताइए किस शहर में ऑर्गेनाइज किया गया है, फटाफट। Jhankar Khelo Jhankar winter sports and youth festival 2021, फटाफट सभी को बताना है। जम्मू आंसर दिया है, गुड। और आंसर दीजिए भाई, इसका सही आंसर है Ladakh. The right answer is Ladakh. Ladakh में यूनियन जो यूथ मिनिस्टर हैं और स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, जिनका नाम क्या है, फटाफट उनका स्पोर्ट्स मिनिस्टर का नाम बताइए, स्पोर्ट्स मिनिस्टर का नाम बताइए, स्पोर्ट्स मिनिस्टर का नाम बताइए, क्या है स्पोर्ट्स मिनिस्टर यानी आपके खेल मंत्री का नाम, खेल मंत्री का नाम, फटाफट खेल मंत्री का नाम बताइए सभी लोग, खेल मंत्री का नाम क्या है जिन्होंने इसका उद्घाटन किया है, ठीक है। In In Ladakh, the inaugural edition of Khelo India Jhankar Winter Sports and Youth Festival 2021 kicked off 18 January 2021. 13th day Jhankar Winter Sports Festival, Kiren Rijiju, बिल्कुल सही है, Kiren Rijiju is the right answer. Sports festival aim to open a new arena in Ladakh for adventure and natural loving tourist. ठीक है, तो ये खेल और टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए लद्दाख में इन खेलों का आयोजन किया गया और इन खेलों का उद्घाटन किया था खेल मिनिस्टर किसने बेटा? किरण रिजिजू ने। ये खेल वाला बहुत कंफ्यूज कर रहा है सर, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं है। विंटर खेल, विंटर, विंटर खेल, विंटर खेलो, खेलो इंडिया, खेलो इंडिया जो गेम है इंडिया, वो झंस्कार में हुआ है। झंस्कार कहां पे पाया जाता है? लद्दाख में। कहां पे पाया जाता है? लद्दाख में, ठीक है। और ice hockey tournament, ice hockey tournament, ice hockey tournament कहां पे हुआ है? जम्मू कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में। आइस हॉकी टूर्नामेंट कहां पे ऑर्गेनाइज हुई है? जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, ठीक। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अगली खबर आपके लिए रही, which countries climber have set a record as the first team over to scale K two, the world second highest mountain in the winter. फटाफट बताइए किस देश के क्लाइंबर्स ने के टू को, फटाफट बताइए कि पर्वतारोही टीम ने जो पर्वतारोहण है के टू को अचीव किया है। नेपाल, बिल्कुल सही है। रुपिंदर जीत ने सही आंसर दिया, Nepal is the right answer, बिल्कुल सही है बेटा, Rupinder Jeet is the right answer. A team of ten Nepali summiteers climb K2, setting a record as a first team over to climb the world second highest mountain in the winter season. यानी सर्दियों के सीजन में, सर्दियों के सीजन में K2 पर चढ़ने वाली नेपाल के 10 लोगों की टीम ने ये रिकॉर्ड बनाया है। अट्ठाईस हजार दो सौ इक्यावन feet summit of K2 has never been reach in winter. कोई भी अभी तक विंटर में नहीं चढ़ा था क्योंकि यहाँ पे बर्फ के तूफान आते हैं, ठीक है। तो सही आंसर दिया है रुपिंदर और मयंक शर्मा ने भी ई आंसर दिया, वेल डन। सभी बच्चों ने मेरे सही आंसर दिया है। रुपिंदर जी ने नेपाल आंसर दिया है, कुं, कुंदन सिंह ने नेपाल, मयंक शर्मा ने ई आंसर दिया है और कुंदन सिंह ने भी नेपाल आंसर दिया, वेल डन। अगली खबर आ गई है कि किसे रीअपॉइंट किया गया आरबीएल का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। आरबीएल का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर किसे दोबारा नियुक्त किया गया है, फटाफट बताइए। रच, रत्नाकर बैंक लिमिटेड का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर दोबारा किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल सही है बेटा, विश्ववीर आहूजा, रुपिंदर जीत जी, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप, विश्वजीत आहूजा, विश्ववीर आहूजा, ठीक है। तो इसका एक्सप्लेनेशन देख लें। The board of directors of RBL bank has approved the reappointment of Vishwavir Ahuja as the managing director and chief executive officer of bank for three years. तीन साल के लिए इनको दोबारा से नियुक्ति दे दी गई है, ठीक है। किसको दे दी गई है? विश्ववीर आहूजा को। किस बैंक में दे दी गई है? रत्नाकर बैंक लिमिटेड, ठीक है, आरबीएल बैंक में, ठीक है। The reappointment is effected from thirtieth June 2021, 30 जून 2021 से ये दोबारा क्या हो जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा और 2024 तक ये इसके अध्यक्ष बने रहेंगे। आहूजा इज द क्या लिखा, seasoned banker with over 38 year of experience and expertise in banking, economics, finance, risk management, HR and business management. तो जो आहूजा जी हैं।
जो आहूजा जी हैं बेटा, D is the right answer, D is the right answer, ठीक है, D is the right answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Who among the following has chair 148 session of World Health Organization Executive Board? 148वें session World Health Organization Executive Board को चेयर किसने किया है? कौन इसके अध्यक्ष के रूप में बैठे हैं? फटाफट बताइए किसने चेयर किया है, फटाफट बताइए। इसका सही आंसर श्रीपद यसो नाइक, टेड्रोस एडम, ये तो अध्यक्ष हैं डब्ल्यू एच ओ के, हर्षवर्धन, नरेंद्र मोदी या एंड्रू अजोले। और यहां पर सही आंसर मयंक ने दिया है C is the right answer, और रुपिंदर जीत ने सही आंसर दिया हर्षवर्धन, बिल्कुल सही आंसर है हर्षवर्धन ने 148 session, 148 session World Health Organization के एग्जीक्यूटिव बोर्ड को लीड किया है इस साल, ठीक है। तो doctor Harshvardhan, Union Minister of Health and Family Welfare, digitally chaired the 148th session, 148th session of World Health Organization Executive Board through video conference. 148th session of Executive Board has been organized from 18 to 26 January 2021, ठीक है। सो 25 का सी सही आंसर है, ठीक है। आगे बढ़े अगली खबर की तरफ, ये रही। Which year has been declared as a year of global solidarity and survival by the WHO? WHO ने किस साल को year of global solidarity, solidarity and survival घोषित किया है? फटाफट बताना है किस ईयर को घोषित किया है, फटाफट बताइए सभी लोग किस ईयर को घोषित किया है। 2020 को, ठीक है, हेड तो मैंने ही बताया था, हेड 2020 को घोषित किया है, 2021 को किया है, 2022 को, 2023 या 2024। और मयंक शर्मा ने ए आंसर दिया है, ठीक है। और सभी लोग आंसर दीजिए भाई, सभी लोग आंसर दीजिए फटाफट, फटाफट आंसर दीजिए, सभी लोगों को आंसर देना है। राधा आरडी ने 2023, तो सही आंसर है बेटा 2021। इस साल को 2021 कोविड 19 के कारण, कोविड 19 के कारण लास्ट ईयर बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा था इकोनॉमी पे, इसीलिए इसे global solidarity and survival year घोषित किया है 2021 को। किसने किया है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। और इसको घोषित किया गया 148 जो समिट हुई है World Health Organization executive, executive, ठीक है, जो अभी बैठक हुई जिसकी अध्यक्षता हर्षवर्धन जी ने की है, उसी में से घोषित किया गया है, ठीक है बेटा। तो the right answer is World Health Organization has declared the year 2021 as the year of global solidarity and survival, ठीक है, year of solidarity and survival घोषित किया गया है 2021 को। कब किसको घोषित किया गया है? 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
बिल्कुल सही है। इस बार तो और तबाही है ना सर, बिल्कुल सही है, तबाही है। और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग घर के अंदर छुप के आराम से बैठिए, बहुत जरूरी है, तभी आगे निकलिएगा, बाहर निकलिएगा। With which of the following country India has inked a pact on movement of skill Indian worker? तो आपको बताना है स्किल इंडियन वर्कर के लिए किस देश के साथ भारत ने पैक्ट साइन किया है, किस देश के साथ भारत ने पैक्ट साइन किया है। सभी लोग शेयर और लाइक ठोक दीजिए प्लीज। रुपिंदर जीत सर ने भी लिखा है यस सर, और अभिषेक जायसवाल ने भी अंगूठा लगाया है। तो सभी लोग, सभी लोगों को बता दें कि आप इस सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और आप आंसर भी देते जाइए। तो रुपिंदर जीत जी इसका आंसर क्या होगा बताइए, किस देश के साथ स्किल इंडिया वर्कर्स के लिए टाई अप किया गया है? तो सही आंसर है जापान। सही आंसर क्या है? जापान। जापान के प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है? Yoshihide, Yoshihide, Yoshihide Suga, Yoshihide Suga is a prime minister of Japan, ठीक है। राजधानी क्या है? टोक्यो। टोक्यो इज द राजधानी एंड एन यहाँ की क्या है? करेंसी है, ठीक है। रसिया की बात करें, रसिया के राष्ट्रपति का नाम, राष्ट्रपति का नाम क्या है बेटा? प्रेसिडेंट कौन है? रसिया के राष्ट्रपति हैं Vladimir Putin, Vladimir, Vladimir Yoshihide Suga, yes बिल्कुल सही है। व्लादिमीर पुतिन साहब यहाँ के राष्ट्रपति हैं और यहाँ की राजधानी मॉस्को है। क्या है बेटा? मॉस्को है, ठीक है। और यहाँ की करेंसी का नाम है रूबल। क्या नाम है बेटा? रूबल, ठीक है। नाउ जर्मनी की बात करें तो जर्मनी की चांसलर कौन है? एंजेला मॉर्केल है। कौन है? एंजेला मॉर्केल है, ठीक। सभी आंसर करो, होने दो रॉन्ग, कोई फर्क नहीं पड़ता। यस बिल्कुल सही है, आंसर सभी को करना है, गलत होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जब मैं बताऊंगा आपको तो जो सही आंसर है वो फेविक्विक हो जाएगा दिमाग में, ठीक है। चौदह सेक्टर में, हाउ मेनी सेक्टर? चौदह सेक्टर में स्किल के लिए साइन यानी एमओयू साइन किया गया है दो देशों के बीच में। कौन कौन से देश? भारत और जापान के साथ। किसके साथ? भारत और जापान, ठीक है। अगली, अगला क्वेश्चन किताब से आया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बिल्कुल बूस्टर करंट अफेयर सही है। बर्लिन बिल्कुल सही है, Berlin is the capital of Germany, बिल्कुल सही है। Who is the author of the book Manohar Parrikar off the record released by Pramod Sawant? Pramod Sawant कौन है? सबसे पहले आप चैट बॉक्स में आंसर दीजिए, प्रमोद सावंत कौन है? गोवा के, गोवा के क्या है मुख्यमंत्री? गोवा के मुख्यमंत्री हैं। क्या है बेटा? गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। और इन्होंने एक किताब को रिलीज किया है, किताब का नाम Manohar Parrikar off the record. इस किताब के लेखक आपसे पूछे गए, who is the author of the book Manohar Parrikar off the record, इस किताब के लेखक कौन है? फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट सभी को आंसर देना है। रूपा चेरी नाम दिया है, रूपा चेरी, और आंसर दीजिए भाई, सभी लोग आंसर दीजिए।
बिल्कुल सही, रोशनी जी ने सही आंसर दे दिया, वामन प्रभु, बिल्कुल सही है, Vaman Subha Prabhu is the right answer. The right answer is Vaman Subha Prabhu. Goa Chief Minister Pramod Sawant release a book Manohar Parrikar off the record at a function organized at Institute Menezes Braganza Hall in the city. The book has been written by senior journalist Vaman Subha Prabhu. ये किताब किसने लिखी है? सीनियर जर्नलिस्ट वामन सुभा प्रभु साहब ने ये किताब लिखी है, ठीक है। ये किताब किसने लिखी है? वामन सुभा प्रभु ने लिखी है, ठीक है। अगली question, national road safety month is being held from. National road safety महीना किस तारीख से मनाया गया है? फटाफट बताइए, फटाफट आंसर दीजिए। जनवरी 17 से फरवरी 16 2021, जनवरी 18 से फरवरी 17 2021, जनवरी 19 से फरवरी 18 2021, जनवरी 20 से फरवरी 19 2021 या जनवरी 21 से फरवरी 20 2021। सही आंसर देना है। National road safety month, national road safety month कब ऑर्गेनाइज किया गया है? फटाफट आंसर दीजिए भाई। ए आंसर दिया इन्होंने, ठीक है। और आंसर दीजिए सभी लोग। ए कुंदन सिंह ने भी ए आंसर दे दिया, वेल डन। और आंसर दीजिए भाई, सभी लोग आंसर दीजिए, सभी लोग आंसर दीजिए। The right answer is B, the right answer is B. 18 जनवरी से, 18 जनवरी से 17 फरवरी तक। मयंक ए आंसर दिया है, 18 जनवरी 18 से 17 फरवरी 2021 तक ये मंथ मनाया गया है। हिमांशु डगर जी आपने बी आंसर दिया, वेल डन। हिमांशु सर को साथ धन्यवाद, इन्होंने सही आंसर दिया है। The national road safety month being held from January 18 to February 17, 2021. The month long event will focus on promoting road safety in the country. देश में रोड सेफ्टी को बढ़ावा देने के लिए इसे मनाया जाता है, ठीक है। नाउ पराक्रम दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? पराक्रम दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में 125वीं जन्मतिथि के अवसर पर पराक्रम दिवस मनाया गया। किस तारीख को पराक्रम दिवस सेलिब्रेट किया जाता है? फटाफट बताइए। 23 जनवरी। रुपिंदर जीत ने सही आंसर की शुरुआत कर दी है। 23 जनवरी इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही, वेल डन गाइस, बिल्कुल सही है। Government of India has decided to celebrate 125th birth anniversary year of Netaji Subhash Chandra Bose in a befitting manner at national, national and international level beginning from 23rd January 2021. A high level committee headed by Prime Minister Narendra Modi. ठीक है, तो इसे कब सेलिब्रेट किया जा रहा है? सभी ने आंसर सी दिया है, 23rd January is the right answer, well done, बहुत बढ़िया। Which state has launched घर घर रोजगार तो कारोबार मिशन?
घर घर रोजगार तो कारोबार मिशन कारोबार, घर घर रोजगार तो कारोबार, घर घर रोजगार तो कारोबार मिशन को किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? फटाफट आंसर दीजिए। घर घर कारोबार, घर घर रोजगार तो कारोबार मिशन को किसने लॉन्च किया है? पंजाब, बिल्कुल सही है रुपिंदर, बिल्कुल सही है Mayank Sharma, answer Punjab is the right answer, बिल्कुल सही है। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह, क्या नाम है? अमरिंदर सिंह, अमरिंदर सिंह ने इसको लॉन्च किया, अमरिंदर सिंह ने इसे लॉन्च किया, Punjab is the right answer. और एक योजना और पंजाब में लॉन्च की गई है, घर घर पानी, घर घर पानी, घर घर सफाई योजना, घर घर सफाई योजना, सफाई योजना ये भी लॉन्च की गई है पंजाब में। कहां पे लॉन्च की गई है? पंजाब में। रोशनी ने भी आंसर पंजाब दे दिया है, बिल्कुल सही, वेल डन। कुंदन सिंह ने भी पंजाब आंसर दे दिया है। Punjab chief minister Amarinder Singh on January virtually kicked off a state wide scheme for allotment of 7,219 fair price shops under the government's flagship Ghar Ghar Rozgar तो ते कारोबार मिशन। ते पंजाबी में तो को ते कहा जाता है, ते कारोबार mission. The chief minister said the initiative would be instrumental in improving the economic condition of people, besides further strengthening the public distribution system to ensuring seamless, fairly and timely distribution. तो ये स्कीम है पंजाब की। फिर लिखा in which state science city, science city with the total expenditure of rupees 184 crore will be built at Tepesia. किस राज्य में ये लॉन्च की गई है? साइंस सिटी किस राज्य में स्टैब्लिश की गई है? तेपेसिया, तेपेसिया, फटाफट बताइए तेपेसिया किस राज्य में है? सभी को आंसर देना है तेपेसिया किस राज्य में है, सभी को आंसर देना है तेपेसिया किस राज्य में है, फटाफट आंसर दीजिए सभी लोग। और इस सेशन के बाद मैथ की क्लास होगी, मैथ की क्लास होगी। Assam is the right answer, Rupinder sir Assam is the right answer. अभी यहां पर चुनाव हुए हैं, क्या हुए हैं? चुनाव हुए हैं, Assam is the right answer. और यहां के अभी वर्तमान सर्बानंद सोनवाल, सर्बानंद सोनवाल यहां के क्या है? सोनवाल जी यहां के क्या है? मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप, विश्व का, विश्व का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नदी द्वीप, नदी द्वीप माजुली कहां पर है बेटा? माजुली असम में ही है, माजुली द्वीप असम में ही है। और यहां पर हेलीपैड, हेलीपोर्ट, हेलीपोर्ट, हेलीपोर्ट का उद्घाटन किया गया है असम सरकार की तरफ से, ठीक है बेटा। सो अजीब नेम है, बिल्कुल सही है, असम का नाम ही अजीब है। असम के चूंकि हमारी टंग नहीं है इसलिए हम लोग को अजीब लग रहा है, उनके लिए वो कॉमन है। Assam to come up with science city at Tepesia in the out.
outskirts of Guwahati with an expenditure of rupees 184 crore. यानी असम नॉर्थ ईस्ट में भी विकास हो रहा है, नॉर्थ ईस्ट में भी विकास हो रहा है, ये ध्यान रखिएगा। Who among the following is going to launch the second edition of India Innovation Index 2020? India Innovation Index 2020 किसने लॉन्च किया है? फटाफट बताना है किसने लॉन्च किया है। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 किसने लॉन्च किया है, फटाफट बताइए। इसके बाद आप सभी को स्पेशल मैथ्स की क्लास लेके आएंगे धर्मेंद्र सर। कौन लेके आएंगे? धर्मेंद्र सर। तो मैथ की क्लास में जुड़ना मत भूलेगा, अर्थमेटिक टिप्स पे याद करा देंगे धर्मेंद्र सर, ठीक है। NITI Aayog is the right answer, बिल्कुल सही है Mayank sir, the right answer is NITI Aayog, national institution for transforming India, बिल्कुल सही है नीति आयोग, नेशनल इंस्टीट्यूशन। इसको जनवरी, इसको 2015 में, 2015 में, 2015 में प्लानिंग कमीशन की जगह पर, प्लानिंग कमीशन की जगह पर, प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन की जगह पर इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। प्लानिंग कमीशन यानी योजना आयोग की जगह पर, योजना आयोग की जगह पर इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम आपसे बात करें तो आपको बता दें नीति आयोग का अध्यक्ष हमेशा कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। कौन होगा? Prime minister of India. Vice president का नाम है राजीव कुमार, डॉक्टर राजीव कुमार, राजीव कुमार यहाँ के क्या है? वाइस प्रेसिडेंट हैं। और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का नाम है अमिताभ कांत। क्या नाम है बेटा? अमिताभ कांत, ठीक है, अमिताभ कांत साहब है, ठीक है। तो नीति आयोग ने इनोवेशन इंडेक्स को जारी किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ, बहुत बड़ी रिपोर्ट है इसके ऊपर, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको। आगे, who has got the additional charge of AYUSH ministry? AYUSH मंत्रालय का एक्सटर्नल चार्ज किसको दिया गया था? फटाफट बताइए, आयुष मंत्रालय का एडिशनल चार्ज किसे दिया गया है? फटाफट बताइए। Who has got the additional charge of AYUSH ministry? फटाफट बताइए। रमेश पोखरियाल निशंक, किरण रिजिजू, अर्जुन मुंडा, जितेंद्र सिंह या श्रीपद यसो नायक। और यहां पर सभी ने आंसर बी दे दिया, बिल्कुल सही है, किरण रिजिजू को दिया गया था। Well done, sports minister Kishan, Kiren Rijiju को दिया गया था। Youth Affairs and Sports Minister Kiren Rijiju has been temporarily assigned for the charge of Ministry of AYUSH. The move was necessitate of the Shripad Yesso Naik. इनका एक्सीडेंट हो गया था श्रीपद यसो नायक का, इस वजह से किरण रिजिजू को यह अतिरिक्त चार्ज दिया गया था, ठीक है। Next question, what was the rank of Indian Global Fire Power Index 2021? Fire power index में भारत की रैंक क्या है? फटाफट बताइए, पावर, फायर पावर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? What is the rank of India in Global Fire Power Index 2021? और यहां पर फोर्थ रैंक, रुपिंदर जीत ने सही आंसर दिया, well done, fourth rank is the right answer, बिल्कुल सही है, fourth rank. The Global Firework Index rank the country has based on their potential military strength. India was ranked fourth in the index. The Global Firepower Index ranked 138 countries. The countries were evaluated based on prolo-, prolonged offensive and defensive military campaign, the United State top Russia, second China. देखो बेटा, सैनिक क्षमता के आधार पर, सैनिक, सैनिक क्षमता, सैनिक क्षमता के आधार पर, क्षमता के आधार पर यह रिपोर्ट जारी की गई है और इसमें नंबर एक पर आता है बेटा यूएसए, नंबर दो पर आता है रसिया। कौन आता है बेटा? रसिया। नंबर तीन पर आता है चाइना। कौन आता है बेटा? चाइना। और नंबर चार पे आता है भारत, इंडिया। ठीक है बेटा, तो इंडिया की रैंक कितनी हुई? फोर्थ। कौन सी हुई? फोर्थ। ठीक है, अगली खबर, which country top in global fire power index 2021? किस देश ने टॉप किया है? फटाफट आंसर दीजिए, किस देश ने टॉप किया है? किस देश ने टॉप किया है? Which country has top in global fire power index 2021? फटाफट आंसर दीजिए। यूएसए। रुपेंद्र जीत ने सही आंसर दे दिया है, C is the right answer, USA is the right answer. Number एक पे है, रसिया नंबर दो पर है और चाइना नंबर तीन पर है। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। Which organization has organized the Davos Agenda Summit 2021? इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने दावोस एजेंडा 2021 समिट को ऑर्गेनाइज किया है? फटाफट फटाफट आंसर दीजिए भाई। इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने, इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने दावोस, दावोस एजेंडा 2021 समिट को ऑर्गेनाइज किया है? सभी को आंसर देना है, फटाफट आंसर दीजिए। ओके, तो इसका सही आंसर है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इसका हेडक्वार्टर कहां पे? जिनेवा में। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने हाल ही में prime minister Narendra Modi and Chinese president Xi Jinping are the participate in the Davos Agenda Summit. The Davos Agenda Summit is organised by the World Economic Forum. किसने ऑर्गेनाइज किया? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। The Great Reset initiative of the World Economic Forum is to be launch during the Davos, Davos agenda, Davos agenda summit, Davos agenda summit के तहत इसको लॉन्च किया गया है। ठीक है, कोरोना में हंसी आ रही है, हाँ बिल्कुल सही है, इसको हंसना, हंसना नहीं है, कोरोना का समय बहुत खतरनाक है, हंसी तो थोड़ी जरूरी है स्वास्थ्य के लिए। Last question of the day, this is the last question of the day. What was the theme, नहीं सेकंड लास्ट है, what was the theme for Davos Agenda Summit 2021? Davos Agenda Summit की थीम क्या है आपको यह बताना है। ठीक है बेटा, Davos agenda, Davos agenda summit की थीम क्या है, फटाफट बताइए। दावोस एजेंडा समिट की थीम क्या है, फटाफट आंसर दीजिए। दावोस एजेंडा समिट की थीम क्या है? और यहां पर सही आंसर है D, stakeholder for inclusive and sustainable world. ठीक है बेटा, तो इसका सही आंसर है डी। ठीक है, नाउ नेक्स्ट खबर की तरफ चलते हैं। Who among the following has been chosen for Press Club for Bangalore Award? Plus Press Club for Bangalore Award, Press Club for Bangalore Award के लिए किसे चुना गया है? फटाफट बताइए। Press Club for, Press Club for Bangalore Award के लिए किसे चुना गया है?
रुपिंदर जी ने ई आंसर दे दिया, वेल डन। ए और B is the right answer, यानी अजीज प्रेम जी और देवी सेट्टी को, इन दोनों को ही चुना गया है, बिल्कुल सही है। 39 का E answer is the right answer. इसके बाद लास्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which state CM has announced the formation of Mukhyamantri Bhagyat Vikas Mission? मुख्यमंत्री भाग्यत विकास मिशन किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? फटाफट बताना है किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है। सभी को आंसर देना है बेटा, सभी को आंसर देना है। भाग्यत विकास मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया? कुंदन सिंह ने एमपी आंसर दिया, गुड। और आंसर दीजिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है Gujarat. Gujarat is the right answer. Vijay Rupani, आपने नाम सुना होगा, Vijay, Vijay Rupani, Vijay Rupani is the right answer. Vijay Rupani is the right answer. The chief minister of, the chief minister of Gujarat, Vijay Rupani, chief minister of Gujarat Mister Vijay Rupani has announced for the formation of Mukhyamantri Bhagyat Vikas Mission, horticulture development mission, horticulture mission से रिलेटेड है। In the presence of ministry of agriculture mister R C Faldu and minister of state, क्या लिखा है, जयद्रा, जयद्रथ सिंह, सिंह जी परमार, तो इनकी उपस्थिति में उन्होंने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है। तो ये थी आज की class. Thank you very much. आप हमारे प्लस प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लीजिए, इस सेशन को शेयर और लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए। हमारा Telegram channel let's crack bank exam को भी Subscribe कर लीजिए, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच।